दोस्तों नमस्कार, अपने चैनल पे मैं Vijay prakash आपका हार्दिक स्वागत करता हूं।
दोस्त, सभी फाउंडर्स की निगाहें होने वाले फाउंडर्स स्पेशल वेबिनार पे टिका हुआ है, क्योंकि इसी वेबिनार से हमें वो सारे गुड न्यूज मिलने हैं, वो सारे अपडेट्स मिलने हैं जिसका बेसब्री से इंतजार है हमें। इस हफ्ते तो ये वेबिनार हो नहीं सका, अब सभी को इंतजार है नेक्स्ट वीक का। 19 मई को होना तो इसका लगभग 100% फाइनल है, बट ये भी हो सकता है कि 19 के पहले भी यह फाउंडर स्पेशल वेबिनार हो जाए। अगर होना भी हुआ तो ट्यूसडे तक में हो जाना चाहिए, क्योंकि फ्राइडे को तो इसका होना निश्चित ही है। इस वेबिनार का इसलिए भी इंतजार है फाउंडर्स को, क्योंकि इसी में वे सारे अपडेट्स मिलने हैं, अनाउंसमेंट होने हैं, जिससे फाउंडर्स के सफलता के शुरुआत होंगे। दोस्त, थोड़े देर होने से हम कुछ परेशान जरूर हुए हैं, लेकिन यकीन मानिए बस एक बार हमारे कामयाबी शुरू होने दीजिए, चारों तरफ चर्चा होंगे हमारे कामयाबी के, खुशनसीबी के। कुछ लोग सोचते हैं कि कुछ डेवलपर्स ऑन पैसिव के प्रोडक्ट्स के कॉपी कर सकते हैं, इसके डुप्लीकेसी कर सकते हैं, इससे ऑन पैसिव के बिजनेस मॉडल पे असर पड़ सकता है। दोस्त, चाहे दुनिया का कोई भी डेवलपर्स, कोई भी कंपनी कितना भी डुप्लीकेसी कर ले ऑन पैसिव के प्रोडक्ट्स का, इससे 0% भी कुछ असर नहीं पड़ने वाला ऑन पैसिव को, क्योंकि ऑन पैसिव जिस बिजनेस मॉडल पे काम कर रहा है उसके लिए बहुत बड़ा जिगरा चाहिए, कलेजा चाहिए। वैसा जिगरा पूरे दुनिया में सिर्फ मिस्टर एस के पास ही है, जो अपने बारे में ना सोचकर पूरे दुनिया के लोगों के बारे में सोचते हैं, पूरे ह्यूमैनिटी के लिए काम कर रहे हैं। यहाँ एक एक यूजर्स, कस्टमर्स, रिसेलर्स के कमाने के अवसर होंगे, नींद उड़ने वाले हैं पहले से स्थापित सभी IT कंपनियों के। ये भी कंपनियां अगर चाहें तो ऑन पैसिव के बिजनेस मॉडल का डुप्लीकेसी कर सकते हैं, बट इतना साहस, इतना बड़ा हिम्मत नहीं है किसी में जो दुनिया से कमाकर फिर दुनिया को ही बांट दे। इनकी तो आदत है सिर्फ अपनी तिजोरी भरने की। इन्होंने कभी सोचा कहाँ है किसी यूजर्स या कस्टमर्स के बारे में। एक बार ऑन पैसिव से यूजर्स कस्टमर्स को इनकम आने लगे, फिर ये भी कभी नहीं सोचने वाले इन कंपनियों के बारे में। ये अस्थायी कस्टमर्स बनकर रह जाएंगे ऑन पैसिव के। अभी ऑन पैसिव के प्रोडक्ट्स लॉन्च भी नहीं हुए, उधर बड़ी से बड़ी कंपनियों में खलबली मचने शुरू हो गए। उधर गूगल अपने जीमेल में परिवर्तन कर रहा है, इधर जूम अपने सब्सक्रिप्शन में फेरबदल करने में लगे हैं। आखिर ये सब क्या है? यह ऑन पैसिव का खौफ है, डर है, जो उन्हें परिवर्तन करने पर मजबूर कर रहा है। हम मानते हैं कि ये लोग ऑन पैसिव के प्रोडक्ट्स का डुप्लीकेसी कर भी लेंगे, तो जिस मार्केटिंग स्ट्रेटेजी के साथ मिस्टर एस काम कर रहे हैं उसका कैसे कोई डुप्लीकेसी कर पाएगा? इसके बिजनेस मॉडल का, पे स्ट्रक्चर का डुप्लीकेसी कोई कैसे कर सकता है? यह कदापि संभव नहीं है, क्योंकि सभी को सिर्फ अपना तिजोरी भरने का फिक्र है। इन्होंने कभी ह्यूमैनिटी के बारे में, देश दुनिया के बारे में कभी कुछ सोचा या कुछ किया कहाँ है? हाँ, टेक्नोलॉजी के माध्यम से लोगों के कुछ काम आसान जरूर हुए हैं, बट साथ ही साथ करप्शन भी बहुत बढ़े हैं इंटरनेट वर्ल्ड में। आज अपने पूरे फैमिली के साथ बैठ के कोई यूट्यूब, फेसबुक चलाना नहीं चाहेगा। कोई रूल रेगुलेशन, कोई गाइडलाइंस या पॉलिसी नहीं है इन कंपनियों के पास गलत चीजों को रोकने का। इन्हें बस इनकम जनरेट होने से मतलब है, बाकी करप्शन चाहे अपने चरम सीमा पे चला जाए, इससे इन्हें कुछ भी फर्क नहीं पड़ने वाला। अब आप समझ सकते हैं ये लोग मानवता के लिए कितना बढ़िया काम कर रहे हैं। दुनिया में बहुत सारे क्राइम, करप्शन तो सिर्फ इन सब कंपनियों के प्रोडक्ट्स के वजह से हो रहे हैं। कस्टमर चाह कर भी कुछ नहीं कर सकता क्योंकि उसके हाथ में कुछ होता ही नहीं है।
बच्चे, बड़े, बुजुर्ग, आज सभी लोगों के हाथ में स्मार्टफोन है, एंड्रॉइड फोन है। ये बातें कहां समझ पाती हैं आईटी कंपनियां, क्योंकि कुछ भी करके बस कैसे भी अपना तिजोरी भरना चाहिए। वातावरण दूषित हो रहे हैं, लोगों के मन दूषित हो रहे हैं, अत्याचार अपराध बढ़ रहे हैं समाज में, इससे इनको कुछ भी मतलब नहीं है। ऐसी बात नहीं है कि सोशल मीडिया पे अच्छी चीज नहीं है, बट इसके साथ साथ गलत चीजों को भी काफी बढ़ावा दिया जा रहा है। इन सबको मिटाने का, दूर करने का काम करने जा रहा है ऑन पैसिव। क्यों कोई यूजर्स नहीं चाहेगा इसके प्रोडक्ट्स को यूज करना? भला कौन चाहता है कि हमारे घर परिवार में कोई गलत चीजें परोसे? आखिर ऑन पैसिव क्यों कहता है कि हम पूरे दुनिया को चेंज करने जा रहे हैं, पूरे मानवता के लिए काम कर रहे हैं, हम पूरे इंटरनेट वर्ल्ड को बदल के रख देंगे? इसके रीजंस यही सब हैं। यह पूरे इंटरनेट वर्ल्ड में फैले करप्शन को खत्म करेगा, जो बिल्कुल सही तरीके से ऑन पैसिव के विजन एंड मिशन को, इसके बिजनेस मॉडल को, इसके मार्केटिंग प्लान को, इसके प्रोडक्ट्स को समझ लेगा, वह सपरिवार हमेशा के लिए कस्टमर्स बन जाएगा इसका। फिर वो दुनिया का कोई भी आईटी टूल्स यूज करना नहीं चाहेगा। हम अच्छी तरह से जानते हैं कि हमारे बच्चे जो स्मार्टफोन, एंड्रॉइड फोन यूज कर रहे हैं, उसमें सही चीजों के साथ साथ गलत चीजें भी हैं, बट हम चाह कर भी कुछ नहीं कर पाते। नए नए टेक्नोलॉजी से जहां मानव के विकास हो रहे हैं, वहीं कुछ विनाश का भी कारण बन रहा है। इस बात को खूब अच्छी तरह से समझ रहे हैं सीईओ मिस्टर एस, तभी तो उन्होंने निर्माण किया है ऑन पैसिव का, जो सिर्फ और सिर्फ मानव जाति के विकास करने आ रहा है, उनके कल्याण करने आ रहा है। दोस्त, कोई चाह कर भी ऑन पैसिव को नहीं रोक पाएगा, ना ही इसके कुछ बिगाड़ पाएगा, क्योंकि यह दुनिया को खूबसूरत बनाने आ रहा है, ना कि बदसूरत बनाने। इससे भी इनकम जनरेट करने हैं, तभी तो ये मानवता के लिए बहुत कुछ कर पाएगा, बट गलत चीजें परोस कर नहीं। इसके प्रोडक्ट को यूज करने से सिर्फ अमृत निकलेंगे, विष नहीं। बाकी कंपनियों के बहुत सारे प्रोडक्ट्स में मिश्रण होता है अमृत एंड विष का। बहुत बड़े प्लानिंग के साथ काम कर रहे हैं सीईओ मिस्टर एस, जो धीरे धीरे सिर्फ हमें ही नहीं पूरे दुनिया को समझ में आने वाला है। आखिर सीईओ मिस्टर एस क्यों 100% आश्वस्त हैं कि हमारे प्रोडक्ट्स के अरबों अरबों कस्टमर्स बनने वाले हैं? आखिर इतना अधिक कॉन्फिडेंस क्यों है उन्हें? क्योंकि उन्हें अपने बिजनेस मॉडल पे, अपने नए आइडिया पे, अपने हाइब्रिड पे स्ट्रक्चर पे, अपने प्रोडक्ट्स पे, अपने मार्केटिंग स्ट्रेटेजी पे 100% भरोसा है। इससे सक्सेस होना ही होना है, इसे बहुत तेजी से वायरल होना है दुनिया में। ऑन पैसिव के धरातल पे आने से पहले ही कई सारी कंपनियों के बेचैनियां बढ़ गए हैं। यह हमें साफ साफ नजर भी आ रहा है। गूगल अपने जीमेल में एआई पावर का इस्तेमाल करने लगा है, जूम अपने सब्सक्रिप्शन चार्ज कम कर रहा है, फेसबुक एंड यूट्यूब भी फेरबदल करने में लगे हैं अपने प्रोडक्ट्स में। आखिर ऐसा करने के लिए इन्हें अभी ही याद क्यों आया? इसका मतलब इन्हें अभी से ही ऑन पैसिव से डर लगने लगा है। मुझे तो कभी-कभी लगता है कि बिना प्रोडक्ट लॉन्च किए सीईओ मिस्टर एस करीब एक साल पहले से जो मार्केटिंग कैंपेन या एडवर्टीजमेंट कर रहे हैं, उसके पीछे मेन रीजन यही है कि वे देखना चाहते हैं कि ऑन पैसिव के बिजनेस मॉडल या आने वाले प्रोडक्ट्स के बारे में जानकर क्या प्रतिक्रिया होते हैं पहले से स्थापित आईटी कंपनियों के, और धीरे-धीरे प्रतिक्रिया सामने आने भी लगे।
इसका मतलब ऑन पैसिव 100% अपने सही ट्रैक पर चल रहा है। बड़ी बड़ी कंपनियां इसके प्रोडक्ट्स के डुप्लीकेसी करने में अभी से ही लग गई। यह वाकई हम फाउंडर्स के लिए गर्व की बात है कि अभी बिना कोई प्रोडक्ट्स लॉन्च हुए ही इसने बड़ी बड़ी कंपनियों को सोचने पर मजबूर कर दिया है। यह एक बहुत बड़ा संकेत है कि ऑन पैसिव बहुत जल्दी वर्ल्ड लेवल पर तहलका मचाने जा रहा है एंड अपने मिशन में हंड्रेड परसेंट कामयाब होने जा रहा है। दोस्त, आज हमें गर्व हो रहा है कि हम फाउंडर्स हैं इतने बड़े कंपनी के, इतने बड़े ऑर्गेनाइजेशन के, इतने बड़े सिस्टम के। दोस्त, हम ऑन पैसिव में कोई एजेंट या डायरेक्ट सेलर्स नहीं है, हम इसके फाउंडर्स हैं। हमें कंपनी के बारे में, इसके प्रोडक्ट्स के बारे में या इंटरनेट वर्ल्ड के बारे में हमेशा अपडेट रहना होगा। हमें ऑन पैसिव के अलावा और भी कंपनियों के प्रोडक्ट के बारे में कुछ नॉलेज रखना होगा, तभी हम सही तरीके से किसी को प्रमोट कर पाएंगे, अपने प्रोडक्ट्स को बता पाएंगे, इसके यूनिक फीचर्स एंड बेनिफिट्स को। बट फोकस हमें सिर्फ ऑन पैसिव के ही प्रोडक्ट्स पर रखने होंगे, क्योंकि इसी से हमारे जिंदगी बनने हैं, इसी से हमारी जिंदगी संवरने हैं, इसी से हमारी जिंदगी बेहतर होने हैं, इसी से हमें सक्सेस मिलनी है, इसी से हमारे सारे सपने पूरे होने हैं। मुझे पता है अधिकांश फाउंडर्स गरीबी रेखा से भी नीचे जीवन बसर करने वाले हैं। इनके सारे फोकस सिर्फ ऑन पैसिव से मिलने वाले एप्पल्स पर हैं, क्योंकि इनके पेट में भूख है, तरफ है। इन्हें कितना भी कोई मोटिवेट कर ले या समझा ले, इनके दिलो दिमाग में चौबीसों घंटे सिर्फ एप्पल्स ही छाए रहते हैं। किसी को अपनी माँ के बेहतर इलाज कराने हैं, किसी को बच्चों के स्कूल फी जमा करने हैं जो कई महीनों से बकाया है, किसी को अपने रूम रेंट देने हैं जो कई महीनों से अपने मकान मालिक को टरकाते आ रहे हैं, किसी को कर्जे ना लौटा पाने के कारण रोज बेइज्जती सहने पड़ते हैं, किसी को अपनी बहन अपनी बच्ची के शादी करने हैं, किसी को खुद की शादी करनी है, किसी के रहने के लिए घर ऐसे हैं जो बारिश की एक एक बूंद को अपने अंदर ही समेटने का प्रयास करता है। रात में अगर बारिश होने लगे तो इन्हें जागना पड़ता है सारी रात। दोस्त, इन सब बातों को अच्छी तरह से समझ रहे होंगे सीईओ मिस्टर एस, तभी तो वे पूरे प्रयास में हैं फाउंडर्स के सक्सेस के शुरुआत कर देने का। दोस्त, बस शुरुआत भर होने का देर है, यकीन मानिए आप बहुत जल्दी अपने सारे दुखों को भूलने वाले हो। जो पैसे ना होने की वजह से दुख तकलीफें हैं आपके लाइफ में, वे सभी के सभी बहुत जल्दी खत्म होने वाले हैं। आपके लग्जरी लाइफ स्टाइल को देख के जल्दी कोई पहचान नहीं पाएगा कि आप वही हो जिससे एक असफल इंसान मान लिया गया था। आप वही हो जो एक एक चीजों के लिए तरसते थे। आप वही हो जो बात बात में दूसरों के आगे हाथ पसारते थे, कर्ज लेते थे। आप वही हो जिसे कभी कभी भरपेट खाना भी नसीब नहीं होता था। आप वही हो जिसके पास साइकिल के टायर तक चेंज करने के लिए महीनों इंतजार करना पड़ता था। आप वही हो जिसके फैमिली, बच्चे, माता पिता, भाई बहन एक एक चीजों को तरसते थे। आप वही हो जिसके कोई मान सम्मान नहीं थे समाज में। आप वही हो जिसे कोई उधारी भी देना पसंद नहीं करता था, ये सोचकर कि ये लौटाएगा कहां से। आप वही हो जो बीमार पत्नी को डॉक्टर से दिखाने के लिए भी टाल मटोल करते थे क्योंकि पास में पैसे नहीं थे। दोस्त, सब कुछ बदल जाएगा, सब्र करिए, अब देर नहीं है। नेक्स्ट जो भी फाउंडर्स स्पेशल कॉर्पोरेट वेबिनार होगा, समझिए वहां से एक नई शुरुआत मिलेगी हमारे जिंदगी को। प्रोडक्ट पैकेज बाई होने शुरू होंगे, ओ के वाई सी होगा, फिर हम एप्पल्स को निकाल पाएंगे अपने वॉलेट से। ऊपर वाले ने चाहा तो ये सब इसी महीने शुरू होना चाहिए, पैनिक बिल्कुल भी नहीं होना है। हम अपनी कामयाबी के बिल्कुल पास आ गए हैं। हमें on passive and mister S के साथ खड़े रहना है, सपोर्ट करना है, हमारे सारे सपने पूरे होंगे। धैर्य रखिए, वो सब कुछ होगा जो चाहते हैं हम।
के उज्जवल भविष्य की कामनाओं के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you दोस्त, धन्यवाद।